Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, हम लोग पिछले वीडियो में जो डेमोग्राफिक एट्रीब्यूट्स थे उसको हम लोग कवर किए हुए थे। काफ़ी लेंदी वीडियो हो गया था पिछला वीडियो, तो हम लोग उसको हम लोग कवर कर लिए हैं डेमोग्राफिक एट्रीब्यूट्स का। दोस्तों उसके बाद हमारी जो UPSC सिलेबस के अकॉर्डिंग जो हमारी सिलेबस आती है वो हमारी है migration. तो migration में वहाँ पे मेंशन है inter-regional और intraregional और international migration. तो इन सारे टॉपिक को आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे migration का, यानी inter-regional, intraregional और international migration को आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों UPSC का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देख लेते हैं, जो migration से रिलेटेड किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो यहाँ पे आपसे पूछा है discuss the trends in emigration, emigration focusing on its major thrust. Immigration का मतलब है यहाँ पे कि आपको EMI है, यानी कि out-migration, यानी india से जो बाहर गए हुए हैं, इमिग्रेट हुए हैं, उसका कौन-कौन से ट्रेंड्स हैं उसको आपको यहाँ पे आ, डिस्कस करना है। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे इमिग्रेशन का ट्रेंड्स। और दूसरा में पूछा दोस्तों, ये 2011 में, ये 2014 में पूछा था, इसको 2011 में पूछा है। पूछा है discuss the spatial pattern of intra regional migration in India and examine its implication in regional, regional development. तो intra-regional यहाँ पे migration यानी कि विद इन जो स्टेट हमारी हैं उसमें जो migration का पैटर्न है उसको आपको यहाँ पे बताना है। तो इस वीडियो देखने के बाद I hope दोस्तों दोनों क्वेश्चन को आप आराम से सॉल्व कर पाओगे। तो सबसे, सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं migration और टूरिज्म में डिफरेंसेस क्या होते हैं। क्योंकि देखो टूरिज्म हम लोग पढ़े थे उसमें भी देखे थे कि टूरिज्म में क्या होती है कि रेसिडेंस का चेंज होता है, यानी कि एक जगह से दूसरे जगह पे पीपल जाते हैं। और migration में भी क्या होता है कि एक जगह से दूसरे जगह पीपल जाते हैं, लेकिन दोनों में डिफरेंसेस क्या होता है। देखो टूरिज्म के केस में क्या होता है कि मूवमेंट ऑफ पीपल तो होती है one place to other place, लेकिन वो क्या होती है कि प्लीजर के लिए जाते हैं, ठीक है, वो हैप्पीनेस के लिए जाते हैं, सर्च करने के लिए, ट्रेनिंग के लिए जाते हैं, मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए जाते हैं। और जो मूवमेंट होती है वो टेम्परेरी होती है, यानी लेस देन 1 ईयर का होती है, उसको बोलते हैं टूरिज्म। तो टूरिज्म का पर्पज़ अलग होता है, वो मज़े के लिए जाते हैं, प्लेजर के लिए जाते हैं, ट्रेनिंग के लिए जाते हैं, मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए जाते हैं, और उनका जो नेचर होता है मूवमेंट का वो टेम्परेरी होता है, उसको बोलते हैं टूरिज्म।
लेकिन देखो migration केस में क्या होता है, migration में जनरली पर्पज चेंज हो जाता है। यहाँ पे जो पीपल का मूवमेंट होता है वो क्या होता है, जनरली जॉब के लिए होता है, बेटर अपॉर्चुनिटी के लिए होता है। वहाँ बेटर एजुकेशन लेने के लिए, बेटर जॉब के लिए, या वहाँ पे या तो टेम्परेरी भी हो सकता है या परमानेंट भी हो सकता है। देखो migration टेम्परेरी भी हो सकता है, परमानेंट भी हो सकता है। ऐसा क्यों? क्योंकि मान लो जैसे उड़ीसा में साइक्लोन आता है तो उस समय कोस्टल एरिया के जो पीपल होते हैं वो अदर एरिया में चले जाते हैं, उसको भी बोलते हैं migration. तो यहाँ पे आप बोल सकते हो टेम्परेरी migration हो रही है, ठीक है। बेटर वहाँ पे सुविधा के लिए, हेल्थ के लिए, अपनी सेफ्टी के लिए माइग्रेट हो जाते हैं, लेकिन बाद में फिर से आ जाते हैं। तो इसको टूरिज्म नहीं बोलेंगे, इसको migration बोलेंगे। लेकिन migration क्या होती है, टेम्परेरी भी हो सकती है, परमानेंट भी हो सकती है। कुछ जो बंदे हैं वो हमारे, आप बोलोगे यूएसए में जाके शिफ्ट हो रहे हैं या पढ़ने के लिए जा रहे हैं, तो उसको भी बोलेंगे migration, ठीक है। तो migration और टूरिज्म में I hope यहाँ पे डिफरेंसेस आपको पता चल गए होंगे। दोस्तों migration जो होती है कभी-कभी पेनफुल भी होती है, ठीक है। कभी-कभी पेनफुल होती है, यानी कि फोर्सफुली जाना पड़ता है। वो हम लोग देखेंगे कि इसके जो रीजन्स हैं पुश और pull factor. तो migration क्या होती है, कभी-कभी फोर्सफुली होती है, वो हमारी पेनफुल होती है। लेकिन बहुत सारी migration जो होती है बेटर अपॉर्चुनिटी के लिए वहाँ पे जाते हैं। यानी कि मान लो आप अभी दिल्ली में जॉब कर रहे हो और दिल्ली में आपको मान लो अस्सी हज़ार मिल रहे हैं, यदि आपको यही आपको मुंबई में एक लाख बीस हज़ार मिलने लगे तो आप क्या करो, दिल्ली छोड़ के मुंबई शिफ्ट हो जाओगे। तो बेटर अपॉर्चुनिटी यदि आपको मिलेगी तो जॉब के लिए, एजुकेशन के लिए या अदर्स के लिए, तो आप माइग्रेट होते हैं। तो ये सारे migration और टूरिज्म में डिफरेंसेस हो गए। अब चलते हम लोग migration की 2011 की सेंसस की बात करें, यानी कि जो हमारी सेंसस होती है पॉपुलेशन सेंसस, उसमें भी migration के डेटा को कैलकुलेट किया जाता है, यानी कि फीड किया जाता है। तो 2011 पॉपुलेशन सेंसस के अकॉर्डिंग आप देखोगे तो इंडिया की जो पॉपुलेशन है 1.21 बिलियन है, यानी कि 1210 मिलियन पीपल इंडिया में रहते हैं। उसमें से 45.8 जो मिलियन है पॉपुलेशन, यानी कि 37% ऑफ पॉपुलेशन माइग्रेट किए हैं कहीं ना कहीं, ठीक है। माइग्रेट करने का मतलब यहाँ पे अपना रेसिडेंस को चेंज किए हैं, हो सकता है कि विद इन स्टेट चेंज किए हों या दूसरे स्टेट में गए हों या कहीं दूसरे कंट्री में गए हों, लेकिन 37% जो पॉपुलेशन है, यानी पूरे डिकेड में 2001 से 2011 के बीच में ये माइग्रेट किए हैं, तो इतनी ज़्यादा migration इंडिया में होती है, ठीक है। तो ये migration का डेटा हो गया। अब टाइप ऑफ migration की बात करें तो जनरली दो टाइप की migration होती है, international migration और Internal migration. International migration में क्या होती है, एक पर्सन जो होती है, जो रेसिडेंट्स यानी सोर्स जो होता है एक कंट्री से दूसरे कंट्री का, डेस्टिनेशन और सोर्स अदर कंट्रीज में होते हैं, उसको बोलते हैं international migration.
international Internal migration में आप देखोगे तो इंट्रा रीजनल आते हैं और inter-regional आते हैं। intra-regional को इंट्रा स्टेट भी बोलते हैं, क्योंकि इंडिया में तो रीजन को जनरली स्टेट आप बोल सकते हो। तो एक स्टेट विद इन स्टेट के अंदर यदि migration होती है तो उसको बोलते हैं intra-regional. जैसे मान लो आप यदि कानपुर में रह रहे हो, कानपुर से लखनऊ चले जाते हो जॉब के लिए या पढ़ने के लिए, तो हमारा intra-regional में आएगा migration में। inter-regional migration का मतलब है कि दूसरे स्टेट में शिफ्ट हो रहे हो। मान लो कानपुर से आप दिल्ली चले जा रहे हो, कानपुर से आप चेन्नई चले जा रहे हो, ठीक है, तो ये हमारी क्या होंगे, inter-regional migration होंगे। तो ये मान सकते हो दो टाइप की migration होती है या तीन टाइप की migration होती है। और international migration की बात करें तो international migration में अब इमिग्रेशन की बात करते हैं। इमिग्रेशन मतलब यहाँ पे ई एम आई वाला, ठीक है, इमिग्रेशन, out-migration. तो इंडिया में आप देखोगे, सबसे पहले इन migration की बात करते हैं, तो इन migration में आप देखोगे तो हिस्ट्री का एक पार्ट हो जाएगा। बहुत सारे जो ईरानियन थे या यूरोप के थे, अफ्रीका थे, इंडिया में आ आके बसे, वो हमारी हिस्ट्री का पार्ट हो गया, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो इमिग्रेशन है, out-migration है, उसका यहाँ पे तीन वेव आपको देखने मिलेंगे। इंडिया से जो बाहर माइग्रेट हुए उनकी तीन वेव देखने मिलेंगे या तीन फेज देखने मिलेंगे। फर्स्ट हमारा जो फेज है, फर्स्ट वेव है कॉलोनियल पीरियड में हमारा out-migration बहुत ज़्यादा हुआ। दूसरा जो वेव है हमारे, जनरली आप बोल सकते हो कि जब हमारे स्वतंत्र हो रहा था भारत, स्वतंत्रता के बाद आप बोल सकते हो 1950 से 81 के आसपास हमारी जो migration हुई थी। थर्ड जो migration हमारे हुए थे out-migration, वो आप बोल सकते हो 81 के बाद या लेटेस्ट जो migration है थर्ड फेज की migration है। तो तीन हमारा ट्रेंड्स हैं out-migration का। एक एक करके हम लोग देख लेते हैं। फर्स्ट जो वेव था कॉलोनियल पीरियड पे है। अब देखो कॉलोनियल पीरियड में क्या होती है, ब्रिटिश, यहाँ पे इंडिया में क्या थे, ब्रिटिशर्स भी थे, फ्रेंच भी थे, पोर्तुगीज भी थे, ये सब जो थे तो इनके प्लांटेशन वर्क के लिए, क्योंकि इंडिया में आप बोल सकते हो बिहार और यूपी के जो लेबर थे बहुत ही ज़्यादा अच्छी उनकी नॉलेज थी एग्रीकल्चर करने के लिए और बहुत मेहनती भी थे। तो मेहनती भी थे, नॉलेज भी थी एग्रीकल्चर करने के लिए, प्लांटेशन करने के लिए। तो अंग्रेज़ों को लगा कि ये जो नॉलेज और मेहनती है इसको हम लोग यूज करें, और यहाँ पे आप बोल सकते हो एक गिरमिट एक्ट लाया गया। अंग्रेजों ने गिरमिट एक्ट लाया जिसको बोलते हैं इंडियन इमिग्रेशन एक्ट। इसमें क्या था, टाइम बाउंड कॉन्ट्रैक्ट होती थी, यानी जो बंदे लेबर का यहाँ से ले जाया जाता था दूसरे कंट्रीज में, जनरली आइलैंड्स कंट्रीज होते थे वहाँ पे प्लांटेशन या एग्रीकल्चर करने के लिए, तो वहाँ पे टाइम बाउंड हमारे कॉन्ट्रैक्ट होती थी, उससे थ्रू इमिग्रेशन कराती थी। लेकिन जो हमारे गिरमिट एक्ट था, ये आप बोल सकते हो टाइम बाउंड जो हमारी कॉन्ट्रैक्ट थी, ये आप बोल सकते हो स्लेव की तरह काम करती थी, यानी जो बंदे वहाँ पर जाते थे वो स्लेव से उनका ज़्यादा अच्छा ट्रीटमेंट नहीं होता था, स्लेव जैसे व्यवहार किया जाता था।
तो मिलियन से भी ज़्यादा लेबर हमारी जो इंडिया के थे, जनरली यूपी और बिहार के, और हमारे इस गिरमिट एक्ट के तहत अलग अलग हमारे कंट्रीज़ में गए। जैसे ब्रिटिशर्स ने कहाँ कहाँ भेजा, मॉरिशस में कैरेबियन आइलैंड्स हैं, जैसे में ट्रिनिडाड हो गया, टोबैगो हो गया, गुआना हो गया, फिजी हो गया, साउथ अफ्रीका हो गया, यहाँ पे ब्रिटिशर्स ने भेजे। जनरली यूपी बिहार से लेबर जाके वहाँ पे काम करते थे। प्लांटेशन, प्लांटेशन में जनरली आप बोल सकते हो कि टी का प्लांटेशन हो गया और कॉफ़ी का हो गया और इसके अलावा शुगर केन हो गया, ये सारे प्लांटेशन के काम वहाँ पे करने गए। दोस्तों इसके अलावा फ्रेंच, डच और पुर्तगीज थे, वो भी अपने जो एरियाज थी जैसे गोवा, दमन, दीव, यहाँ पे इन लोग रहते थे, वहाँ से रीयूनियन जो आइलैंड्स है वहाँ पे भेजे। ग्रेडलोप आइलैंड और मारिटिक्यू, सूरीनेम, अंगोला, मोजाम्बी, यहाँ पे इन्होंने भी भेजा। इंडियन जो लेबर थे माइग्रेशन हुए इसके तहत। तो फर्स्ट वे में आप बोल सकते हैं कॉलोनियल पीरियड में ब्रिटिशर, फ्रेंच, डच, पुर्तगीज, इन्होंने माइग्रेट कराया, इंडियन लेबर वहाँ पे जाके बसे और अभी वहाँ के जाके परमानेंट रेसिडेंट हो गए हैं। तो इंडियन का जो आप बोल सकते हो कि जो कम्युनिटी है इन आइलैंड्स में अच्छी खासा मात्रा में है और वहाँ के कल्चरल और वैल्यूज़ को भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट किए हुए हैं। तो ये हमारा हो गया दोस्तों first wave of out migration. अब second wave of out migration देख लेते हैं यहाँ पे। Second wave of out migration आप बोल सकते हो कि 1950 के आसपास हुई थी, जब इंडिया में थोड़ी बहुत लिटरेसी आ गई थी। तो सेमी स्किल्ड और स्किल्ड जो प्रोफेशनल थे, जिसमें आर्टिसन हो गए, ट्रेडर हो गए, फैक्ट्री वर्कर हो गए, इन लोग साउथ ईस्ट एशियन में जनरली माइग्रेट किए। आप बोल सकते सदर्न इंडिया से ज़्यादातर माइग्रेशन देखने को मिलेंगे इस फेज में, जिसमें Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei, African countries में भी गए। यहाँ से गुजरात के जो बंदे थे ट्रेड करने के लिए अफ्रीकन कंट्री में ज़्यादातर गए और इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी को यहाँ पे यूटिलाइज करने के लिए सेकेंड वेव का माइग्रेशन आपको देखने को मिलता है साउथ ईस्ट एशियन में और अफ्रीकन कंट्री में, जिसमें सेमी स्किल्ड और स्किल्ड थे। देखो यहाँ पे फर्स्ट वेव में क्या था कि लेबर गए थे, सेकेंड वेव में सेमी स्किल्ड और स्किल्ड यहाँ पे लेबर गए थे, प्रोफेशनल गए थे। और ये हमारे 1970 में आप बोलोगे ऑयल जो बूम हुआ था वेस्ट एशिया में, उसकी वजह से भी इंडिया के जो इंटरप्रेन्योर थे, वर्कर थे, प्रोफेशनल थे, कंसल्टेंट थे, बिजनेसमैन थे, ये सारे वेस्ट एशिया में मूव किए। वेस्ट एशिया में जनरली सऊदी अरेबिया, यूएई, कतर, यहाँ पे आप बोल सकते हो इंडियन का यहाँ पे ज़्यादा माइग्रेशन हुआ। तो ये हमारी second wave of out migration हो गया दोस्तों। अब third wave of out migration या international माइग्रेशन आप देखोगे तो यहाँ पे हाईली प्रोफेशनल का आप बोल सकते हो आउट माइग्रेशन हुआ, जिसमें doctors, engineer, software engineer, management, consultant, financial expert, ये सारे जो हाईली प्रोफेशनल थे, हाईली एडुकेटेड जो इंडियन की जो कम्युनिटी थी, वो यूएसए में जाके, कनाडा में जाके, यूके में जाके, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, जर्मनी और अदर जो डेवलप्ड कंट्री है वहाँ पे जाके बसे।
ये जो माइग्रेंट्स थे हाईली एडुकेटेड थे, प्रोफेशनल थे, इनकी अर्निंग भी ज़्यादा थी, अच्छी मात्रा में थी, और वहाँ पे जहाँ पे गए रिस्पेक्टिव कंट्री में, वहाँ पे डेवलपमेंट में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पैटर्न जो हमारी है थी, फर्स्ट जो वेव थी कॉलोनियल पीरियड में लेबर गए, सेकेंड वेव में आप देख सकते हो यहाँ पे सेमी स्किल्ड स्किल्ड लेबर गए, थर्ड वेव में यहाँ पे आप देख सकते हो जो हाईली प्रोफेशनल थे, अच्छी जो लिटरेट लिटरेट जो बंदे थे वो हमारी थर्ड वेव में आउट माइग्रेशन हुआ। तो तीन, तीन जो वेव थी, तीन फेज में हमारी इमिग्रेशन हुई, आउट माइग्रेशन हुई, यहाँ पे ये हमारे international माइग्रेशन में आ जाएंगी। अब चलते हैं दोस्तों इन माइग्रेशन की बात करते हैं, यानी कि अभी तो हमारा आउट माइग्रेशन देखिए, इन माइग्रेशन आप देखोगे तो 2011 यानी पूरे 10 साल में 2001 से 2011 के बीच में, वैसे तो जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो आप बोल सकते हो अफगानिस्तान से, पाकिस्तान से, अदर जो कंट्रीज थे, चाइना, तिब्बत से, यहाँ से इन, इन माइग्रेशन बहुत ज़्यादा हुआ। लेकिन उसके अलावा आप देखोगे 2001 से 2011 के बीच में हमारे इंडिया में इन माइग्रेशन 5 मिलियन पीपल हो गए। 5 मिलियन हमारे इंडिया में आए थे, यानी कि 50 लाख पॉपुलेशन हमारी इंडिया में आई थी। और ज़्यादातर जो 90% के आसपास थी जनरली हमारे नेबरिंग कंट्रीज से आए थे। नेबरिंग कंट्री में बांग्लादेश सबसे ज़्यादा, बांग्लादेश से 51.2% जो टोटल इन माइग्रेशन हुई थी वो बांग्लादेश से हुई थी, और नेपाल में 15%, पाकिस्तान में 17%। तो यहाँ पे बांग्लादेश के बाद पाकिस्तान का नंबर था, पाकिस्तान से भी इन माइग्रेशन ज़्यादा हुई थी, फिर नेपाल हमारा आ गया, फिर यहाँ पे श्रीलंका। तो यहाँ पे इन माइग्रेशन में आप देख सकते हो कि जो हमारी जो नेबरिंग कंट्री है उसका फेवरेट डेस्टिनेशन हमारा इंडिया है, क्योंकि उसके उनको लिए, उनके लिए जो इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी इंडिया ज़्यादा देता है नेबरिंग कंट्रीज से, इसलिए उनके लिए बेटर अपॉर्चुनिटी इंडिया में होता है। लेकिन इंडिया से जो बाहर जाते हैं वो नेबरिंग कंट्री में नहीं जाते हैं, क्योंकि इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी उतनी अच्छी है नहीं इंडिया से, तो वो जाना पसंद करते हैं डेवलप्ड कंट्री में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो माइग्रेशन होती है वो बेटर इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी को ढूंढने के लिए होती है, इसीलिए नेबरिंग कंट्री इंडिया में आके यहाँ पे माइग्रेट होते हैं और इंडिया से अदर कंट्री में जाते हैं। दोस्तों यूएसए अभी देखोगे तो वर्ल्ड में सबसे हाईएस्ट इन माइग्रेशन वाला कंट्री हो गया है, यानी सबसे ज़्यादा यूएसए में यहाँ पे माइग्रेट करते हैं बंदे। और इंडिया का स्थान आप आउट माइग्रेशन में फोर्थ देख सकते हो। इंडिया, मेक्सिको सबसे ज़्यादा मेक्सिको से आउट माइग्रेशन होती है, फिर चाइना से होती है, फिर पाकिस्तान से होती है। तो पाकिस्तान यहाँ पे अहेड है आउट माइग्रेशन के लिए इंडिया से, यदि नंबर वाइज बात करें तो। तो ये हमारी थोड़ा international माइग्रेशन का डेटा हो गया। अब हम लोग मूव करते हैं Internal migration में। तो Internal migration में जैसा देख सकते हो दोस्तों, हम लोग इंट्रा स्टेट माइग्रेशन होती है और इंटर स्टेट माइग्रेशन होती है, या intra regional migration, inter regional migration. Intra state migration की बात करें यानी कि विद इन स्टेट में जो माइग्रेशन होती है, रेसिडेंस का चेंज होता है, उसमें सबसे ज़्यादा मात्रा है। यानी कि आप बोल सकते हो कि पूरे लास्ट 10 साल में एक सौ ग्यारह, एक सौ अठारह पॉइंट सेवन मिलियन जो पीपल थे वो हमारे इंट्रा स्टेट माइग्रेशन हुआ है या intra-regional माइग्रेशन हुआ।
इंटर स्टेट migration में यानी स्टेट जो चेंज होती है उसकी थोड़ा पॉपुलेशन कम है, 23.2 मिलियन पीपल हमारी दूसरे स्टेट में शिफ्ट हुए थे, यहाँ पे इंटर स्टेट migration हुआ था। यदि इसकी पैटर्न की बात करें दोस्तों तो आप बोल सकते हो इंटरनल जो migration होती है उसकी भी यहाँ पे तीन कैटेगरी होती है, सॉरी चार कैटेगरी होती है, rural to rural, rural to urban, urban to rural और अर्बन टू अर्बन। देखो intra-regional की बात करें या इंट्रा स्टेट की बात करें तो rural to rural 11 million people, sorry यहाँ पे आ, एक यहाँ बोल गया, ये मेल होंगे, ये हमारी फीमेल होंगी, ठीक है, ये मेल है, ये फीमेल, मेल फीमेल, मेल और फीमेल। तो रूरल टू रूरल में मेल की जो migration है इंट्रा इंट्रा स्टेट में 11 मिलियन है और यहाँ पे फीमेल की 48। तो यहाँ पे आप देख सकते हो rural to rural female migrate बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। इसके लिए रीजन्स आप देख सकते हो कि फीमेल जो होती है जनरली मैरिज के लिए, यानी कि मान लो शादी हो गया, मान लो एक स्टेट, मान लो कानपुर में शादी हो गया किसी फीमेल को और बंदा जो है हस्बैंड है उसका लखनऊ में है, तो यहाँ पे लखनऊ वाला बंदा तो माइग्रेट नहीं करेगा ना, फीमेल ही माइग्रेट करेगी। तो यहाँ पे रूरल टू रूरल migration भी होती है, आ, तो हमारे फीमेल migration ज़्यादा होती है रूरल टू रूरल में 48%, ठीक है, 48 मिलियन, सॉरी मिलियन में ये है। और रूरल टू अर्बन आप देखोगे तो इसमें अगेन फीमेल ही ज़्यादा होते हैं रूरल टू अर्बन में भी, इंट्रा स्टेट में यानी विद इन स्टेट की बात हो रही है। और अर्बन टू रूरल में आप देखोगे तो अर्बन टू रूरल यानी अर्बन एरिया से रूरल में भी फीमेल की ज़्यादा migration हो रही है और अर्बन टू अर्बन में भी यहाँ पे फीमेल की ज़्यादा migration हो रही है। तो आप इंट्रा स्टेट या विद इन स्टेट में आप देखोगे तो फीमेल ज़्यादा माइग्रेट करते हैं मेल के कंपेयर में, ठीक है। ये डेटा को आप ध्यान रखना। और डेटा आप देख सकते हो कि रूरल टू रूरल में यहाँ पे कितनी migration होती है, रूरल टू अर्बन कितनी migration होती है। तो रूरल टू रूरल में सबसे ज़्यादा migration होती है। टोटल वैल्यूज आप देखो तो रूरल टू रूरल में सबसे ज़्यादा migration है। इसके बाद आप देखो देखने मिलेंगी अर्बन टू अर्बन की migration ज़्यादा देखने को मिलेगी, फिर हमारा रूरल टू अर्बन migration ज़्यादा होती है। ये हमारी इंट्रा स्टेट की बात हो रही है। तो दो चीज़ें इसमें ध्यान रखना, intra-regional में रूरल टू रूरल migration सबसे ज़्यादा होती है और यहाँ पे फीमेल की migration ज़्यादा है इंट्रा स्टेट में। अब इंटर स्टेट की बात करते हैं, यानी स्टेट टू स्टेट वेरीज बात करते हैं। तो स्टेट टू स्टेट बात करें तो Internal migration में हमारा उतना अच्छा है नहीं, क्योंकि मिलियन में आप बात करोगे तो 1.5 मिलियन हमारी रूरल टू रूरल migration होती है इंट्रा इंटर स्टेट में, और फीमेल की हमारी 3 मिलियन होती है। तो यहाँ पे भी आप देखोगे तो हमारी फीमेल की migration ज़्यादा है सभी जगह, लेकिन यहाँ पे कम है। रूरल टू अर्बन मेल ज़्यादा माइग्रेट करते हैं इंटर स्टेट, यानी मान लो यूपी का जो बंदा है महाराष्ट्र में जाएगा तो हमारी यहाँ पे मेल ज़्यादा जाते हैं, फीमेल कम जाते हैं। तो यहाँ पे पैटर्न आपको देखने मिलेंगे कि आ, मेल ज़्यादा माइग्रेट करते हैं गांव से शहर की ओर जब हमारा स्टेट चेंज होता है। ठीक है, स्टेट यदि चेंज होगा तो गांव से ज़्यादा हमारी शहर में जो जाने वाले लोग हैं मेल की ज़्यादा migration होती है और फीमेल की कंपेयर होती है, लेकिन फीमेल की डेटा और जगह ज़्यादा है। तो Internal migration में आप बोल सकते हो कि फीमेल ज़्यादा माइग्रेट करते हैं एक्सेप्ट हमारा rural to urban in case of inter state. ठीक है, तो थोड़ा सा यहाँ पे कॉम्प्लेक्स हो गया। इस डेटा को आप देखोगे तो आप अच्छे से इसको एनालाइज कर सकते हो। तो हमारे Internal migration का एक फिगर हो गया। तो कैरेक्टरिस्टिक देख लीजिए दोस्तों, फीमेल हमारी डोमिनेट करती है, डोमिनेट करती है इंट्रा स्टेट migration में। इंटर स्टेट में फीमेल डोमिनेट तो करती है except rural to urban migration. और मेल जो माइग्रेट करती है जनरली इकोनॉमिक रीजंस के लिए करती हैं, वहाँ पर जॉब करने के लिए करती हैं, लेकिन फीमेल के migration जो होता है हस्बैंड के साथ जाने से होता है, यानी कि मैरिज से होता है, एक्सेप्ट मेघालय। मेघालय में आपको रिवर्स पैटर्न देखने मिलेंगे। मेघालय में मेल की migration ज़्यादा होती है रूरल टू रूरल, और फीमेल की कम होती है, क्योंकि वहाँ के मेघालय की जो सिस्टम है अलग ही है, यानी कि फीमेल को घर में रहना होता है, मेल को वहाँ पे दूसरे यानी कि ससुराल में जाके रहना पड़ता है। तो मेघालय के अलावा सारा स्टेट में जो फीमेल की migration ज़्यादा होती है मैरिज के लिए और मेघालय के छोड़ के। तो ये हमारी कैरेक्टरिस्टिक हो गए Internal migration का। स्पेशल वेरिएशन भी इंटरनल इंटर स्टेट migration देखने मिलती है, जहाँ कि आप देखोगे महाराष्ट्र हमारी फर्स्ट है डेस्टिनेशन इन migration क्या है, यानी कि बहुत सारे लोग महाराष्ट्र में आके माइग्रेट करते हैं। तो इन migration में महाराष्ट्र फर्स्ट है, फिर दिल्ली सेकंड है, गुजरात थर्ड है, हरियाणा यहाँ पे फोर्थ स्थान पे है। तो यहाँ पे इन migration में चार फेवरेट डेस्टिनेशन आपको देखने मिलते हैं। out-migration में आप देखो उत्तर प्रदेश हमारा फर्स्ट है, सबसे ज़्यादा बंदे उत्तर प्रदेश माइग्रेट करते हैं दूसरे स्टेट के लिए। बिहार सेकेंड है, राजस्थान थर्ड है। तो यहाँ पे तीन स्टेट आप देख सकते हो out-migration के लिए, जो हमारे Internal migration का पार्ट है। दोस्तों अब चलते हैं हमारी जो रीजन्स क्या हैं, क्या क्या कॉजेज़ हैं migration होने के। तो migration होने के दो मेन रीजन होते हैं, push factor और pull factor. Push factor का मतलब है यहाँ पे कि जहाँ पे सोर्स हमारी, देखो migration क्या होती है, सोर्स से डेस्टिनेशन में होती है। तो सोर्स जो रीजन होती है वहाँ पे आ, ऐसी कुछ चीज़ें होना जो उसको फोर्स कर रही है कि आप यहाँ से निकल जाओ, बाहर निकल जाओ, ठीक है, या यहाँ से माइग्रेट कर जाओ। तो ऐसे फैक्टर हमारी push factor में आती है। तो जनरली नेगेटिव जो चीज़ें होती है हमारी push factor में आती है, जैसे सोर्स रीजन में पॉवर्टी हो, खाने के आ, खाने के लिए कुछ मिले ही नहीं तो हमारे माइग्रेट करने के लिए फोर्स करेगा। फिर पॉपुलेशन प्रेशर बहुत ज़्यादा हो, यानी पॉपुलेशन प्रेशर की वजह से वहाँ पे जो रिसोर्सेज है उसका डिप्लीशन हो गया हो, यानी कि वहाँ पे मान लो ग्राउंड वाटर नहीं है, वाटर की अवेलेबिलिटी नहीं है, फूड्स नहीं है, ठीक है, एग्रीकल्चर लैंड नहीं है, तो पॉपुलेशन प्रेशर की वजह से वहाँ पे push factor क्रिएट हो जाएंगे। बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी हो, हेल्थ की, एजुकेशन की हो, यानी कि अच्छी शिक्षा के लिए बच्चे को वहाँ पे यदि स्कूल नहीं हो तो क्या करेंगे, वहाँ फोर्सफुली जाके दूसरी जगह शिक्षा ग्रहण करनी पड़ेगी, जिसके लिए यहाँ पे पुश फैक्टर हो जाएगा क्रिएट। इसके लिए नेचुरल जो डिजास्टर है जैसे फ्लड आ गया, ड्रॉट आ गया, साइक्लोन आ गया, इसके वजह से भी हमारे पुश फैक्टर क्रिएट हो जाते हैं। और यदि वार हो जाता है, लोकल कन्फ्लिक्ट हो जाते हैं, उसकी वजह से भी पुश फैक्टर हो जाता है। तो सारे जो नेगेटिव चीज़ें हैं हमारी सोर्स रीजन में हमारे पुश फैक्टर की तरह काम करती है और इससे हमारे migration को ज़्यादा इंक्रीज होता है, यानी कि migration वहाँ से होती है। दूसरी दोस्तों हमारे रीजन्स है पुल फैक्टर। पुल फैक्टर हमारे डेस्टिनेशन पे काम करता है, यानी डेस्टिनेशन में यदि इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी अच्छी हो, बेटर अपॉर्चुनिटी हो, चाहे इकोनॉमिक जॉब के लिए, चाहे एजुकेशन के लिए, चाहे हेल्थ के लिए, चाहे इंटरटेनमेंट के लिए, या वहाँ पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो, ये सारी चीज़ें जो अच्छी अच्छी चीज़ें हैं वो हमारी पुल फैक्टर को यानी कि वहाँ पर अट्रैक्ट करती है बंदे को। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे देख सकते हो यहाँ पे यूपी और दिल्ली। तो दिल्ली में अच्छी अच्छी सारी चीज़ें होंगी, यानी ये बेटर अपॉर्चुनिटी होगी, बेटर एजुकेशन में होंगे, इंटरनेट की इंटरटेनमेंट की फैसिलिटीज होंगी, वहाँ पे वाटर भी पाइप्ड वाटर्स मिलेगा और आ, सब कुछ मिलेंगे दिल्ली में। और यूपी में आप देखो, यूपी मान लो कोई एक छोटा पूर्वांचल ले लो, पूर्वांचल में आप बोल सकते हो यहाँ पे इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी बहुत ही अच्छी है, है नहीं, और एजुकेशन की सुविधा भी अच्छी नहीं है। तो सारी चीज़ें जो होंगी पुश फैक्टर क्रिएट करेंगे तो पूर्वांचल से हमारे दिल्ली में migration ज़्यादा होगा। तो ये हमारे रीजन्स है, रिस्पॉन्सिबल हैं पुश और पुल फैक्टर। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। आज हम लोग डिस्कस किए migration को। Migration में हम लोग international migration डिस्कस किए, intra region inter region migration discuss किए, और साथ साथ हम लोग पैटर्न भी देखे कैसे migration का पैटर्न है, वेव क्या है, और हम लोग भी देखे यहाँ पे कि क्या क्या रीजन्स है, यानी कॉजेज देखे हम लोग migration का। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.